Hello everyone, myself Madhulika Ruhela. स्वागत है आपका मेरे चैनल madhulika ruhela पर, जहां मैं लेके आती हूं आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियोस। फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ gimp tutorial का नया वीडियो, जिसमें मैं आपको बताऊंगी थ्री मेथड्स जिनकी मदद से आप किसी भी इमेज का background within a second remove कर सकते हैं। तो चलिए इसी बात पर शुरू करते हैं आज का वीडियो। यहाँ मैंने GIMP को ऑन कर रखा है और एक इमेज को भी यहाँ पर सेलेक्ट कर रखा है। अगर आपको नहीं पता ये कैसे करते हैं तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो चेक कर सकते हैं, मैं आई बटन में उसका लिंक प्रोवाइड कर दूँगी। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो please subscribe to my channel. So friends, इस इमेज के बैकग्राउंड को रिमूव करने के लिए हमें सबसे पहले इस इमेज के किसी भी पोर्शन पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है टूल्स, और टूल्स में से आपको सेलेक्ट करना है fuzzy tool. तो सिलेक्शंस में से fuzzy tool को सेलेक्ट कर लीजिए और बैकग्राउंड में जब आप क्लिक करते चले जाएंगे तो वहाँ से बैकग्राउंड रिमूव होता जाएगा। आप देख सकते हैं एक क्लिक पर कितना सारा बैकग्राउंड का पोर्शन रिमूव हो गया है। यहाँ आपको बालों के बीच में भी क्लिक क्लिक करना पड़ेगा, तब वो एरिया जो बैकग्राउंड का कलर है वो रिमूव होता जाएगा। तो पहला टूल है fuzzy tool, जिसकी मदद से हम अपनी किसी भी इमेज के बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं। और एक बात ध्यान रखनी है, आपका जो बैकग्राउंड है वो सॉलिड एक कलर का होना चाहिए। सो फ्रेंड्स, ये आ गई हमारी दूसरी इमेज जिसका बैकग्राउंड भी सॉलिड कलर का है, सिंगल कलर का। इस पर राइट क्लिक करा, टूल्स पे क्लिक करा, सिलेक्शन टूल्स को सेलेक्ट करा और इसमें से लिया by colour, select by colour. तो हमने कलर पे क्लिक करना है जिसको भी हमें रिमूव करना है। एक बार क्लिक करा और आप देखिए पूरा बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। सो फ्रेंड्स, अब हम अपना लास्ट ऑप्शन यूज़ करेंगे इस वीडियो का, और इसके लिए हमें लेनी पड़ेगी एक नई इमेज। इमेज पे हम करेंगे राइट क्लिक। राइट क्लिक करने पर जाएंगे टूल्स ऑप्शन पर और वहाँ से हमें ऑप्शन लेना है पाथ्स। यहाँ पर पाथ्स लेने का मतलब ये है कि हम अपनी जो भी इमेज है उसकी बाउंड्री पर, जिसमें भी हमें इमेज का बैकग्राउंड रिमूव करना है, उस इमेज की जो ऑब्जेक्ट है उस पर क्लिक करते जाएंगे और एक बाउंड्री क्रिएट कर देंगे। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे क्लिक करती चली जा रही हूँ और एक लाइन बनती जा रही है, एक पाथ बनता जा रहा है। तो ऐसे करके हम पूरा का पूरा सिलेक्शन कर लेंगे जो जो इमेज हमें चाहिए कि हमें बैकग्राउंड और नहीं चाहिए, बस ये वाली इमेज चाहिए, तो जो भी इमेज चाहिए उसके हम एक पाथ बना लेंगे। Dot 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 करते हुए आप जूम करके भी प्रॉपरली अच्छी तरीके से पास पास में डॉट बना सकते हैं, जिससे बिल्कुल ही कोई बैकग्राउंड वापस नहीं आए। आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई सॉलिड कलर नहीं है बैकग्राउंड में। तो अगर आपके पास इस तरह की कोई इमेज है जिसमें सेम एक कलर नहीं है, सॉलिड डिफरेंट चीज़ें बैकग्राउंड में हैं तब आप यूज़ कर सकते हैं पाथ ऑप्शन का। और इस तरीके से क्लिक करते करते आप पूरा एक पाथ बना लीजिए। जब आप एंड में आ जाएं तब आपको जो फर्स्ट वाला डॉट होगा उससे उस पाथ को जोड़ना पड़ेगा। ये आपको कंपलसरी याद रखना है कि जब आप फाइनल पर आ जाएं तो जो पहला वाला डॉट था वहाँ पर जाकर एक बार सेलेक्ट कर दीजिए, क्लिक कर दीजिए, जिससे वो पूरी की पूरी इमेज सेलेक्ट हो जाए। आप देख रहे हैं मैं पास पास में पास पास में डॉट बनाती जा रही हूँ, बनाती जा रही हूँ। इस तरीके से आप पूरे डॉट्स बना लीजिए। और जब आप वो बना लेंगे देन फ्रेंड्स आपको जाना है सेलेक्ट मेन्यू पर और वहाँ से आपको इन्वर्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और एक बार आपको बैकग्राउंड पे क्लिक करना है और पूरा बैकग्राउंड आपका रिमूव हो जाएगा। सो फ्रेंड्स ये थ्री मेथड्स थे जिनकी मदद से आप अपनी इमेज के बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो फर्स्ट वाला डॉट था उस पर क्लिक कर दिया है। अब मेरे जो सिलेक्शन है वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब मुझे जाना है अपने सेलेक्ट मेन्यू पर और सेलेक्ट मेन्यू पर जाकर मुझे सेलेक्ट करना है इन्वर्ट, और इन्वर्ट पे क्लिक करते ही मैं जैसे ही जाऊंगी इमेज पर और बैकग्राउंड पे क्लिक करूंगी तो मेरा बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, आज हमने GIMP tutorial में सीखा कि कैसे हम अपनी इमेजेस में सॉलिड बैकग्राउंड या फिर जो डिफरेंट इमेजेस वाले बैकग्राउंड होते हैं उन्हें कैसे रिमूव कर सकते हैं। पहला टूल था हमारा fuzzy tool, दूसरा था bycolor selection और थर्ड था पाथ। तो हम इन तीनों मेथड्स की मदद से किसी भी इमेज का बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.